पड़े और चेहडे अक्सर जूट बोला करते हैं इंसानियत की असलियत तो वक्त बताता है हर एक लिखी हुई बात को हर एक पढ़ने वाला नहीं समझ सकता क्योंकि लिखने वाला भावनाय लिखता है और लोग के वल सब्द पढ़ते हैं चेहरे के रंग देखकर दोस्त ना बनाना दोस्तो तन का काला चलेगा लेकिन मन का काला नहीं जिंदगी की तपिश को सहन कीजिये जनाब अक्सर वो पोधे मुर्जा जाते हैं जिनकी परवरिस छाया में होती हैं रिष्टे कम बनाईए लेकिन उन्हें दिल से निभाईए क् उनकी अक्सर लोग बहतर की तलास में बहतरीन खोदेते हैं पुछ अच्छा या बुड़ा होने पर जो इंसान सबसे पहले याद आता है वही जिंदगी का सबसे कीमती इंसान होता है कोई जाती नीच नहीं होती लेकिन नीच आदमी हर जाती में होता है हम जुखते हैं क्योंकि हमें रिष्टे निवाने का सौख है वरना गलत तो हम कल भी नहीं थे और ना ही आज है आज की सच्चाई तो यह है कि फेस्बूक या वाटसेप पर सैक्रो दोस्त है पर असल जिन्दिगी में परोशी से भी बोलचाल बन्द है प्लंड बैंक ही एक ऐसी जगह है जहां पर कोई नहीं पूछता कि खून किस जाती का है इंसानियत और मारवता सिर्फ वहीं पर नजर आती है रोटी का कोई धर्म नहीं होता पानी की कोई जात नहीं होती जहां इंसानियत जिंदा है वहां मजहब की कोई बात नहीं होती मेरी खामोसी से किसी को कोई फर्क नहीं परता और शिकायत में दो लवज कह दूं तो वो चूप जाते हैं एक सुकून की तलास में जाने कितनी बेचेनिया पाल ली और लोग कहते हैं हम बड़े हो गए हमने जिंदगी संभाल ली उनसे ही सीखा हमने गजर अंदाजी का उनर और जब उन पर आजमाया तो हुजूर बुरा मान गए खिचिडी अगर बरतन में पके तो बिमार को ठीक कर देती है अगर दिमाग में पके तो इनसान को बिमार कर देती है मतलवी लोगों के साथ रहने का मजा ही कुछ और है तोड़ी तकलीफ जरूर होती है पर दुनिया के दर्सन उनके अंदर ही हो जाते है जिंदगी से सिखवा नहीं कि उसने गम का आदी बना दिया गिला तो उनसे है जिन्होंने रौशनी की उम्मीद दिखा के दिया ही बुझा दिया दिल से बात करना और दिल रखने के लिए बात करना दोनों में बहुत फर्क होता है अनुमान गलत हो सकता है पर अनुभाव कभी गलत नहीं होता क्योंकि अनुमान हमारे मन की कलपना है और अनुभाव हमारे जीवन की सीख कभी कभी आप बिना कुछ गलत किये भी बुड़े बन जाते हैं क्योंकि जैसा लोग चाहते थे आप वैसे नहीं करते हैं ये दबदबा ये हुकूमत ये नसा ये दोलते सब किराएदार हैं ये बदलते रहते हैं मुश्कुराहट अपनापन और सौभाव बस ये ही अपने हैं इनसे ही हम सब फलते पूलते हैं ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि लोगों की तो आदत होती है सामने सलाम और पीठ पीछे बदनाम करने की देर से ही सही मगर कामयाब बनो क्योंकि वर्सों की मुलाकात के बाद भी लोग खैरियत नहीं मगर हैसियत पुझेंगे हथेली पर रखकर नसीव तु क्यों अपना मुकदर ढूनता है सीख उस समंदर से जो टकराने के लिए पत्थर ढूनता है छू गया जब कभी खयाल तुमारा दिल मेरा देर तक धरकता रहा कल जिक्र तुमारा छिर गया घर में और घर देर तक महबता रहा अनुभाव कहता है किसी एक इंसान पर पूरा भरोसा करके देखिए आपको वही इंसान किसी पर भरोसा नौ करने का सबक सिखाएगा गलती स्विकार करने और पाप छोड़ने में कभी देर नहीं करना चाहिए क्योंकि सफर जितना लंबा होगा वापसी उतनी ही मुश्किल होगी पैसा हो तो आपकी औयोग्यता भी किसी को नजर नहीं आती पर गरीबी हो तो आपकी योग्यता भी किसी को नजर नहीं आती एक दिन सोने ने लोहे से कहा हम दोनों ही लोहे की हतोड़े से पिटते हैं लेकिन तुम इतना चिलाते क्यों हो लोहा ने कहा जब अपना ही अपने को गाव देता है तब दर्ध ज्यादा होता है बड़े प्यार से नजर अंदाज किया था कुछ लोगोंने मुझे और अब मेरे हर अंदाज पर नजर है उनकी कभी कभी संबंद भी बड़े नाजुक दोड़ से गुजरते हैं लोग सब्दों को पकर कर इंसान को ही छोड़ देते हैं सच वह दौलत है जिसे पहले खर्ज करो और जिन्दगी भर अनंद करो जूट वह कर जाए जिससे च्छनिक सुख पाओ और जिन्दगी भर चुकाते रहो सफाई वहाँ देनी चाहिए जहां कोई समझने वाला हो जिसने हमें गलत मान ही लिया तो हम गलत ही ठीक है भावुक लोग संबंद को संभालते हैं practical लोग संबंद का फाईदा उठाते हैं और professional लोग फाईदा देखकर ही संबंद बनाते हैं जरूरी नहीं कि हमेशा बुडे कर्मों की वज़ह से ही दर्द साने को मिने कई बार हद से ज्यादा अच्छे होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है लोगों को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप खुश हो या नहीं उन्हें तो फर्क बस इस बात से पड़ता है कि आप उन्हें खुश रखते हो या नहीं आखों के परदे भी नम हो गए बातों के सिलसिले भी कम हो गए पता नहीं गलती किसकी है वक्त बुड़ा है या बुड़े हम हो गए